नमस्कार दोस्तों, welcome to RK's multi talent channel. दोस्तों, आज हम भारत की कुछ ऐसी दिग्गज महिलाओं के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। अपने क्षेत्र में कड़ी मेहनत से सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंची। इन्होंने जीरो से अपने बिजनेस की शुरुआत की और आज करोड़ों का बिजनेस संभाल रही है। वीडियो को शुरुआत करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्द से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन हिट कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों में, रिलेटिव्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आज हम सोनी टेलीविज़न पर दिखाई जाने वाले शार्क टैंक इंडिया इस बिजनेस प्रोग्राम के जजेस के बारे में बात करने वाले हैं। शार्क टैंक इंडिया भारत का पहला बिजनेस रियलिटी शो है जो न्यू बिजनेस आइडियाज़ और नए एंटरप्रेन्योर्स को उनके बिजनेस को उभारने में फंडिंग के ज़रिए मदद करता है। और इस शो के जजेस का एक पैनल है जिसे शार्क कहा जाता है और ये सात जजेस है जिनमें से तीन महिला जजेस हैं जो अपने क्षेत्र में एक सक्सेसफुल बिजनेस वुमेन्स है। जी हाँ दोस्तों, इनकी सफलता की कहानी बहुत प्रेरित करने वाली है। तो आज हम इनकी कड़ी मेहनत और सफलता के बारे में जानकारी लेंगे। इन तीन जजेस में से पहली लेडी है गज़ल अलग। दोस्तों, गज़ल अलग मामा अर्थ कंपनी की को फाउंडर और चीफ है, जो कि नेचुरल, आयुर्वेदिक और टॉक्सिन फ्री कंज्यूमर प्रोडक्ट बनाने के लिए बहुत ही फेमस है। गज़ल जी ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में डिग्री पूरी की है और New York academy of arts and design and applied arts में डिग्री हासिल की है। दरअसल गज़ल जी का बेटा एक स्किन कंडीशन के साथ पैदा हुआ था, जिसके चलते उसकी स्किन को मार्केट में मौजूद कोई भी प्रोडक्ट सूट नहीं करता था। बस इसी से उन्हें मामा अर्थ कंपनी शुरू करने का आइडिया आया, जिसके नेचुरल प्रोडक्ट बच्चों की स्किन को बिना नुकसान पहुंचाए इस्तेमाल किए जा सके। और उन्होंने 2016 में अपने पति के साथ मिलकर मामा अर्थ कंपनी की शुरुआत की। आज ये कंपनी अपने बेहतरीन नेचुरल और टॉक्सिक फ्री प्रोडक्ट्स के लिए जानी जाती है और इसी वजह से ये कंपनी कामयाबी की बुलंदियां छू रही है। आज इस कंपनी की नेटवर्थ लगभग 7,500 करोड़ है। हमारी दूसरी सक्सेसफुल प्रभावी जज है विनीता सिंह, जो कि शुगर कॉस्मेटिक कंपनी की को फाउंडर और सीईओ है। इन्होंने आईआईटी मद्रास से इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग की है और साथ में आईआईएम अहमदाबाद से एमबीए भी किया हुआ है। विनीता जी ने शुगर कॉस्मेटिक कंपनी की शुरुआत 2012 में अपने पति के साथ मिलकर की थी। इसके लिए।
इन्होंने 23 साल की उम्र में एक करोड़ की नौकरी को भी बाय बाय किया था। इसी डेडिकेशन की वजह से आज वे एक मोस्ट सक्सेसफुल फीमेल एंटरप्रेन्योर है। उनकी company Sugar Cosmetics direct to consumer makeup base की वजह से एक बेहतरीन ब्रांड बन चुकी है। शुरू में उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन बेचा, फिर बाद में उन्होंने अपना पहला स्टोर 2019 में खोला और आज उनके 130 से भी अधिक शहरों में 2500 से अधिक आउटलेट है। उनकी कंपनी शुगर कॉस्मेट ने महिलाओं के बीच में एक खास जगह बना ली है। उनका शुगर कॉस्मेटिक नामक यूट्यूब चैनल भी है। शुगर कॉस्मेटिक्स कंपनी के प्रोडक्ट किसी भी डिस्काउंट के बिना अच्छी गुणवत्ता के कारण ग्राहकों के बीच अधिक लोकप्रिय है। विनीता सिंह जी ने अपनी कड़ी मेहनत और नई सोच के दम पर सफलता की एक नई कहानी लिखी है। विनीता सिंह एक सफल बिजनेस वुमेन के साथ एक बेहतरीन एथलीट भी है। छः महीने की गर्भवती होने के दौरान उन्होंने मैराथन दौड़ लगाई थी। उन्होंने विश्व की सबसे प्रतिष्ठित मैराथन आयरन मैन ट्रायथलॉन भी कंप्लीट की हुई है। अब जानते हैं हमारी तीसरी वुमेन शार्क नमिता थापर के बारे में। नमिता थापर एक इंडियन बिजनेस वुमन है और एमक्योर फार्मास्यूटिकल कंपनी की सीईओ है। पुणे में जन्मी नमिता थापर ने अपनी बैचलर की पढ़ाई पुणे यूनिवर्सिटी से की है। वे काफ़ी समय से एमक्योर कंपनी भारत बिजनेस की प्रमुख के रूप में कार्य कर रही है। इसके अलावा incredible ventures, Namita incredible ventures की को फाउंडर और सीईओ है, जो 11 से 18 आयु के बच्चों को एंटरप्रेन्योरशिप कौशल सिखाती हैं। इसके अलावा वे एक पब्लिक स्पीकर भी हैं। दोस्तों, ये है हमारी भारत की बिजनेस वुमन जिन्होंने अपने कड़ी मेहनत से और नई सोच के दम पर बिजनेस जगत में एक अपना नया स्थान बनाया है और इनकी सफलता की कहानी हर महिला को प्रेरित करने वाली है। सही मायने में ये शार्क वुमेन ऑफ इंडिया है। तो दोस्तों, ये वीमेन स्पेशल वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।